ऋषभ Pant और रिकी Ponting के बीच हुई लड़ाई तो गौतम Gambhir ने किया कुछ ऐसा। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली कैपिटल्स और KKR के बीच हो रहे मैच में हमें एक हैरान कर देने वाला दृश्य देखने को मिला। दरअसल इस मैच में KKR के बल्लेबाजों ने दिल्ली के गेंदबाजों को खूब धोया और इस दौरान कप्तान ऋषभ Pant काफी ज्यादा कंफ्यूज्ड और फ्रस्ट्रेटेड दिख रहे थे। Pant ने तो दो डीआरएस भी मिस कर दिए जो उन्हें विकेट दिला सकता था। इसे देख डगआउट में बैठे सौरव गांगुली और रिकी Ponting भी काफी निराश थे। दोनों को भी काफी फ्रस्ट्रेटेड देखा गया। वही टाइम आउट के दौरान तो कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया। रिकी Ponting और ऋषभ Pant को लाइव मैच में लड़ते हुए देखा गया। Ponting Pant को कुछ समझा रहे थे, लेकिन Pant उनकी बात ही नहीं सुन रहे थे और उनसे ही बेहस कर रहे थे। दोनों के चेहरे पर काफी गुस्सा दिख रहा था। दोनों के बीच गर्मा गर्मी काफी बढ़ गई थी। दिल्ली के सभी खिलाड़ी बस वहां खड़े होकर उन्हें देख रहे थे, लेकिन फिर वहां गौतम Gambhir आते हैं और मामले को शांत करते हैं। इस घटना को देख सब हैरान थे। दोस्तों, इस पर अपनी राय comment जरूर करें।